दोस्तों अगर आप सब भुझपूरी फिल्में देखते हैं तो आप सब नहीं से एक्ट्रिस को तो जरूरी देखे होंगे यह भी नेतरी जादातर भावी का रोल, कॉमेडी रोल यानि कि इनका सपोर्टिंग रोल बहुती जादा फेमस है सो आज मैं आप सब को इन ही की जानकारी देने वाली हूँ सबसे पहले तो मैं आप सब को यह बता दूँ कि इनका असली नाम है सुईता बर्मा और इनका निक नेम है मोना इनका जनम 11 दिसमबर 1994 को मुझपर पूर बिहार में हुआ है फिल्मों में काम करती है इसलिए अभी अपनी फैमली के साथ मुंबई में रहती है क्या आप लोग मुझसे परेशान है तो मैं क्या करूँ? मेरे घर वाले भी मुझसे परेशान है स्वेता बर्मा भोषपूरी फिल्मों के साथ मैतली फिल्म, हिंदी टीली सीरियल और एड़्स भी करती है ऊसके बाद उन्होंने अनेकों भोषपूरी फिल्मों में काम किये है जैसे कि बिबाह, नईहर, निरहोगन हिंदुस्तानी 3, दवं गासिक, राजा बाबु स्वेता बर्मा की हिंदी टीवी सीरियल की बात करें तो ये रिस्ता क्या कहलाता है कबच और मुस्कान जैसी सीरियलों मिन्होंने काम किया है अगर आपको कभी अकेला पन महसूस हो तो हॉरर फिल्म देख लेजे काफी टाइम तक लगेगा कि आपके साथ कोई है स्वेता बर्मा की रियल्लाग की बात करें तो रियल में ये साधी सुदा है इनके साधी को 8-9 साल हो गया है और ये है स्वेता बरमा जी के पती अब सब को यह भी बता देती हूं कि स्वेता बर्मा माँไมek बन चुकी है इनको एक क्यूट सा बेटा पी है और इनका बेटा 5-6 साल का है स्वेता बर्मा जी देखने में इतनी यंग लगती है कि मानों ये कुवारी है पर नहीं इनकी साधी भी हो चकी है और ये मा भी बन चुकी है पर अभी भी ये भोशबूरी फिल्मों में काम करती है और सायद आगे भी करती रहेंगी तो दोस्तों आई होप एक्ट्रेस स्वेता बर्मा जी की जानकारी आप सबको अच्छी लगी हो और इनकी जानकारी 99% सच है आप लोग चाहे तो इनका बायो डाटा साच कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग बाय बाय टेक क्यार